हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल स्वादिष्ट चूल्हा में। तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ भरवा शिमला मिर्च की रेसिपी। शिमला मिर्च आप देख सकते हैं, पतली वाली यहाँ पे हमने शिमला मिर्च ली ली है, मोटी शिमला मिर्च नहीं है। और दूसरी चीज़ हमें आलू चाहिए, आलू हमने कच्चे यहाँ पे लिए हुए हैं। और दूसरा है न्यूट्रीला, तो इसमें हमने पहले से बॉयल आलू जो है नहीं लिए हुए हैं। अब हमें न्यूट्रीला को अच्छे से जो है भिगा के उसका पानी निकाल के हमने उसको ग्राइंड कर लिया है। और दूसरा आलू यहाँ पे जो है हमने मिक्सी में इसको हम ग्राइंड कर रहे हैं। तो थोड़ा न्यू तरीका जो है हमने यहाँ पे ट्राई किया हुआ है, जो झटपट से हमारा बन जाए। तो इस तरीके से ये चीज़ें हमें चाहिए। बारीक हमने प्याज काटा हुआ है, लहसुन है, हरी मिर्च है। अब पैन में हम ऑयल गरम कर लेंगे और यहाँ पे जीरा, हींग और लहसुन ये सारी चीज़ें जो है हमें अच्छे से फ्राई कर लेनी है। तो ये इसमें जो है हम झटपट इस तरीके से बना सकते हैं और ये बहुत इस तरीके से हेल्दी होती है क्योंकि इसमें न्यूट्रीला पड़ा हुआ है जिसमें जो है प्रोटीन ज़्यादा होता है। तो इसीलिए देखिए इस तरीके से अब सारे मसाले हमें धीरे धीरे जो है फ्राई कर लेने हैं। ये हमने डाला है आलू का पेस्ट। आलू को चाहें तो आप कद्दूकस भी कर सकते हैं, मैंने मिक्सी में ग्राइंड कर लिया है। कद्दूकस करके भी ईजिली जो है आलू हमारा जल्दी फ्राई हो जाता है और वो थोड़ा सा उसमें अलग अलग रहता है। अगर मिक्सी में पीसते हैं तो थोड़ा सा जो है हमारा ये इस तरीके से आप देख सकते हैं थोड़ा सा चिपकने लगता है बिल्कुल, क्योंकि बारीक होता है ये। अब जो हमने इसमें लास्ट में हम न्यूट्रीला इसमें ऐड कर लेंगे और इसमें थोड़े मसाले हमें थोड़े ज़्यादा लेने होते हैं क्योंकि कोई भी जब हम भरवा बनाते हैं तो उसमें थोड़े मिर्च मसाले नमक वगैरह हमें थोड़ा ज़्यादा लेना होता है। तो अब इसमें मसाले ऐड करेंगे। अब देखिए हमने धनिया ऐड कर लिया है, हल्दी, धनिया, इसी तरीके से सारे मसाले हमें जो है यहाँ पर ऐड कर लेना है। नमक और ये गरम मसाला और ये अमचूर पाउडर हमने इसमें डाला है ताकि इसका टेस्ट जो है अच्छा आए। तो अगर हम इसमें न्यूट्रीला ऐड करते हैं तो बच्चों को तो वैसे ही न्यूट्रीला बहुत पसंद होता है और साथ ही साथ ही हमारा हेल्दी भी बन जाता है। अब थोड़ा इसमें हम पानी डाल लेते हैं ताकि ये हमारा अच्छे से पक सके। तो अराउंड फाइव मिनट के अराउंड ये पक जाता है हमारा। और ये थोड़ी मिर्च डालेंगे, लाल मिर्च। तो पाँच मिनट के अराउंड इसको ढक्कन लगा के हम छोड़ देंगे। अब देख सकते हैं पेस्ट हमारा जो है तैयार है। तो इसमें क्या हमें आलू जो है बॉईल करने की ज़रूरत नहीं होती है, झटपट से या तो हम कद्दूकस करके या मिक्सी में ग्राइंड करके जो है आलू को यहाँ पर यूज कर सकते हैं, जिससे आलू जो है जल्दी से पक जाता है। ये हमारा जो है भरा भरने वाला जो है मसाला तैयार है। अब शिमला मिर्च की तैयारी कर लेते हैं। शिमला मिर्च देख लीजिए इस तरीके से डंठल हमने निकाल लिए हैं और उसके बाद एक बीच बीच में हल्का सा कट देना है। इसके अंदर बहुत ढेर जो है दाने वगैरह नहीं होते हैं, तो इसीलिए केवल साइड में जो है हमें इसमें कट देना है। तो इस तरीके से जो है बहुत जल्दी और क्विक हमारी जो है ये भरवा शिमला मिर्च हमारी बन जाती है और बहुत हेल्दी भी होती है क्योंकि न्यूट्रीला इसमें रहता है और न्यूट्रीला में क्या है बच्चे भी इसको चाव से खाते हैं। तो इस तरीके से अब हमें इसमें भर लेना है।
ये इस तरीके से इसको भर लेंगे अच्छे से। अब सभी हमने इस तरीके से भर के तैयार कर ली हैं। अब बर्तन में ऑयल लेंगे और इसके बाद यहाँ पे हम तड़के के लिए जीरा डालेंगे और जो शिमला मिर्च है ये सारी शिमला मिर्च हम डाल देंगे यहाँ पे। ऑयल हमें यहाँ पे बहुत ज़्यादा नहीं चाहिए होता तलने के लिए, क्योंकि जो है शिमला मिर्च कम ऑयल में ही पक जाती है, हल्के स्टीम वगैरह में ही पक जाती हैं, तो बहुत ज़्यादा ऑयल हमें यहाँ पे नहीं लेना है, थोड़ा ही ऑयल लेना है। जैसे हम एज़ यूजुअल सब्जी के छौंकने के लिए लेते हैं उसी तरीके से हमें ऑयल लेना है यहाँ पे। ये देखिए इस तरीके से ढक्कन लगा के इसको हम छोड़ देंगे पाँच मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे। अब पाँच मिनट बाद इसको देख लेते हैं। तो आप देख सकते हैं अभी शिमला मिर्च जो है हमारी पकने लगी है। तो एक बार इसको हम पलट देंगे। ये देखिए, तो इस तरीके से, तो ऐसे ही पलट के हमें इसे दोबारा से पाँच मिनट के लिए जो है छोड़ देना है। फिर पाँच मिनट बाद चेक कर लेंगे। अब देख सकते हैं शिमला मिर्च हमारी गल चुकी हैं अच्छे से, बिल्कुल पक चुकी हैं। ये देखिए, तो इस तरीके से जो है अगर आप शिमला मिर्च ट्राई करेंगे तो जो है ये बहुत टेस्टी और हेल्दी रेसिपी है, जिसे जो है बच्चे भी बड़े चाव से खाते हैं। तो ये हमारी रेडी है। तो कैसा लगा आप लोगों को मेरा वीडियो? अगर आपको ये पसंद आता है रेसिपी तो इसको लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए। तो मिलते हैं नई वीडियो में नई रेसिपी के साथ।